दोस्तों स्वागत आपके अपने जनरल सिविल साइड विजिड में दोस्तों जैसे कल जो वीडियो आया था हमारा कि आर्किडेक्ट प्लान पे कितना खर्चा आया था तो उसी में मैंने पूछा था कि लेवर चार्ज इस पर वीडियो बनाऊगी नहीं तो आज का वीडियो उसी पर है कमेंट आये थे काफी तो एक एग्जेंपल के साथ में आपको वीडियो पूरी बताऊंगा कि इलेक्ट्रिकल, प्लम्बिंग, स्टील स्ट्रक्चर, कॉंक्रीट जितने भी गर के काम होते हैं उसमें लेवर का खर्चा कैसे निकालते हैं और लेवर का खर्चा मे 3BHK रहने वाला था तो उसमें टोटल कितना खर्चा आया था वो हमने लिया था 1400 पर स्केर फीट के हिसाफ से काम लिया था 1400 पर स्केर फीट उसमें इतना ज़ादा खर्चा किन था उसमें ऐलिवेशन थी जो ऐलिवेशन काफी ज़ादा थी ऐलिवेशन इसकी वज़ा से औ ताकि आपको बारां सो से स्टार्ट हो जाएगा अगर आप कुंट्रेक्टर को देते हो तो हजार इंटू चोधन सो किया तो एक का आगए चोधन लाग रुपिया ग्राउंड फ्रोर का और सेम मैंने उपर का ले लिया क्योंकि अतना ही एरिया था उसमें थोड़ी अलवेशन सी लेकिन उपर का कम आता है थोड़ा लेकिन उसमें elevation के कारेंग सेम आया तो मतलब G plus 1 1000 square feet, 1400 रुपया पर square feet के साफ़ से मारा 5,500,000 रुपया उसमें खर्चा आया था total हमने उसको की पकड़ा दी थी मतलब पूरा finishing से लेके door तक लगा के, सब कुछ लगा के उसमें interior को छोड़के सब बाकी painting, plastering, door window, सब कुछ करके plumbing सब लगा के 28,00,000 रुपय में वो गर duplex G1 तियार हो गया था अभी उसमें labor charges क्या रहे थे वो मैं आपको बदा देता हूँ हम नीचे earthwork से start करते हैं नीचे हमारी excavation बगार हुई थी तो देखो मैंने सब ले लिया है जो ये end का price है वो basically उससे 1-2 रुपया कम था हमारा बाकी ये था बाकी states के भी cover हो जाएंगे इसमें earthwork और execution का कितना खर्चा जाता है आठ से 12 रुपय पर cubic feet जितनी भी आपकी मिटी निकालनी रहेगी न तो उसका cubic feet निकाल देना है तो 8 से 12 रुपय cubic feet रहेगा अगर concrete provide मतलब डालने का जो खर्चा रहता है मतलब जैसे column हो गया beam हो गया slab हो गया तो अगर footing की बात करें तो 12 से 15 रुपय पर cubic feet उसका खर्चा रहता है लेवर चार्जिस रो रहता है ये लेवर चार्जिस पता रहे हो material इसमें नहीं है सिर्फ लेवर का खर्चा इसमें हो रहा है और इससे आप इसली निकाल सकते हैं अगर footing आपकी है 10 m3 की तो आप back multiply कर दो 12 ठीक है तो इससे आपकी खर्चा निकल आएगा अगर मैं column की बात करूँ तो 20 रे 30 रुपय पर cubic feet हमारा खर्च रहने वाला है अगर column हा रहा होगा 400 cubic feet के हमारे column है तो हम multiply कर देंगे 20 से तो हमारा सीधा निकल आएगा हमारा कितना लगेगा 8000 रुपया लगेगा यह जितना भी आपका calculation इससे कर सकते हो तो यह labor charges आपको पता चल जाएंगे प्लिंथ बीम की बात करूं तो उसमें 12 से 15 रुपय पर cubic feet खर्च लेती है labor का charges stair case की बात करना उसमें ज़्यादा रहता है थोड़ा डालना बालना vibrator मारना और CD की राइजर में डालना तो डिकत रहती है तो 30 से 40 रुपय पर cubic feet उसका रहता है फिर मैं बात करूं सरीय का काम जो steel structure होगे आपकी slab का सरीया steer case का beam का छजजा का lintel का तो उसका क्या खर्चा रहता है देखो टन के एसाब से लेते हैं कही जगा तो square feet के साथ है लेकिन टन के mostly लेते हैं तो हमने जो दी है per turn per metric turn के कितने लेते हैं 4500 से 5500 रुपया metric turn लेते हैं basically 4500 रुपया में आपको काफी मिल जाएंगे जिसमें slab का भी बांदेगा beam का भी column का भी plinth beam का भी और बाकी चजजा और lintel का थोड़ा कम रहता है क्योंकि उसमें इतना ओर नहीं रहता तो उसमें 3500 से 4000 रुपया per metric turn उसमें वो आपका रहता है तो ये हो गया क्योंकि इसमें इसका कबर हो जाता है बाकी अगर आप बात कर रहे हैं अभी हम आपका brick work का wall construction का तो जो 9 इंच की बाल रहती है उसमें 15 से 12 रुपय per square feed वो खर्चा लेती है इसका लेवर चार्जिस रहती है इदर से clear हो गया फिर हम flooring की बात करते है जो हमारी floor की tile होगी नीचे विटरिफाइट है ठीक है जो नीचे tile होगी तो उसका जो खर्चा लाता है 13 से 20 रुपय per square feed वो खर्चा लेती है लेवर मतलब लगाने का सिर्फ फिक्सिंग का फिर अगर जो ट्रांस्पोर्टेशन वे आती है उसमें उपर नीचे माल करना वो भी उसमें आ जाता है अगर wall की tile है डेट हो है तो 10 से 16 रुपय पर square feed वो खर्चा लेती है लेवर उसको लगाने का wall tile को floor tile को 13 से 20 रुपया अगर मैं बात करूँ ब्रिक बर्क का वुडविंड बर्क का तो इसमें हमने साल वुड यूज की थी तो अगर door का बताऊं मैं अगर जो main door, front door जो बाहर के door रहते हैं 20 से 20 से 200 रुपया पर feed आपका खर्चा रहता है ठीक है और window का 170 से 200 रुपया पर feed आपका खर्चा रहता है लेवर चार्ची सिर्फ इसमें क्या आगे है लेवर चार्ची बाकि इसमें material चार्ची अभी जोना बाकी है फिर हम बात करते हैं जो grill होती है हमारी MS की grill लगाना हमारी शत में आगी या नीचे पोड़ी में आगी पेंटिंग के लेवर चार्ची सिर्फ रहेंगे आपके एक्स्टीरियर अगर पेंट करना है 6 से 8 रुपया आपका पर स्केर फीड के हिसाफ से पेंटिंग चार्ची रहेंगे उसमें सब लियर आ गई उसमें complete वो करके देंगे लेवर चार्ची सिर्फ होगे प्लस्टिंग के अगर मैं बात करूं तो प्लस्टिंग अगर सीलिंग में प्लस्टर करना है तो उदर 12 से 15 रुपय पर स्केर फीड आपका खर्चा पड़ेगा इसका लेवर चार्ची कितने पड़ेंगे 12 से 15 रुपय अगर इंटरनल प्लस्टर है तो 20 से 25 रुपर स्केर फीड अगर external है तो 25 रुपर स्केर फीड आपका खर्चा पढ़ने वाला है फिर अगर मैं बात करूं electrical और plumbing का जो काम रहता है उसमें labor charges कैसे पढ़ते हैं तो electrical का अगर काम रहेगा तो उसमें 130 से लेके 1500 पर स्केर फीड के हिसाब से आपका electrical का खर्चा पढ़ते हैं और plumbing का अगर हम बात करें तो 120 से 1500 पर स्केर फीड के हिसाब से खर्चा पढ़ता है अगर piping का बात करें तो यह basic आपके लिए थमरूल था कि जिसमें मैंने आपको complete बताया कि आपका पर स्केर फीड लेवर के हिसाब से कितना पढ़ेगा या पर क्यूभी फीड कोई भी काम होगा आपको लेवर का rate इधर मिल गया मतलब लेवर का charge इतने से इतना आपका पढ़ने वाल है फिर आपको इसमें जोने है material का तो आप total cost वैसे निकाल लोगे जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इस गर को बनाने के लिए हमने कितना लिया था 1400 रुपया पर स्केर फीड के हिसाब से लिया था हमारा 1000 स्केर फीड का था तो हमने 1400 मल्टिप्लाई किया था हमारा 14 लाग आया वैसे डिप्लेक्स गर्था 3BH के था तो elevation को साथ में include करके हमारा 28 लाग रुपया खर्चा आने वाला है उस पर टोटल इसे मैंने कलकी वीडियो में रेट बताया था 1200 से 1400 रुपया पनुटरक्टर लेते हैं तो उसको आपको क्या करना है आपने आप अरिया में पता कर लेना है क्या कंस्रक्षन का खर्चा चल रहा है तो आपका अगर 20 वाय तो कितना 600 स्केर फीड हो गया तो 600 को मेल्टिप्लाइ कर देने आपके एरिया में चल रहा है कि हमारा 1200 रुपया पर स्केर फीड कर चल रहा है तो आपका जितने निकलाएगा कि आपका कितना पैसा लगने वाला है घर बनाने में अगर हम खुद की बात करें कुंट्रेक्टर क को मैं छोड़ दूँ कि कुंट्रेक्टर हमने इंक्लिउड नहीं करना है तो वही 600 रुपया का आपका 1000 रुपया मतलब 200 रुपया डिरेक्ट कम हो जाएगा तो आपका मतलब ट्रॉक्स 6 लाग रुपया खर्चा आएगा घर बनाने में मतलब इसली हम इससे एस्टीमेड कर सकते हैं एक्चुल तो नहीं निकलेगा लेकिन एस्टीमेड कर सकते हैं कि आपको आपके इतने स्केर फीड का गर है आपको इतना खर्चा उसको बनाने में आने वाल है